स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए 2521 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई है, जिसके कि फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं। एंड फॉर्म भरना जैसे स्टार्ट हुआ, फॉर्म भरने में बहुत सारे कैंडिडेट्स के बहुत सारे सवाल आए एंड कुछ एक प्रॉब्लम भी आपने फेस की होगी कि इसमें नेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो हमने फॉर्म भरना कैसे है उसका यहाँ पे वीडियो बना दिया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेटेस्ट वीडियो में कि कैसे फॉर्म भरना, उसका वीडियो हमने बना दिया। एंड इसमें प्रॉपर हमने बताया कि अपने मोबाइल फ़ोन से आप फॉर्म भरेंगे एंड उसमें नेक्स्ट का ऑप्शन भी शो होगा। बस उसके लिए एक ब्राउज़र अलग से आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि छोटा सा ब्राउज़र था, चार से पाँच सौ के बी का, आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दे दिया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से आप इस कुछ चीज़ को आसानी से देख के कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपके कुछ और भी सवाल थे, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जैसे कि जब आप इसमें अप्लाई करने जाएंगे ऑनलाइन, तो यहाँ पे जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे, देखिए सत्रह दिसंबर लास्ट डेट है। एंड जब यहाँ पे आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो क्या होता है, नीचे आप देखिए, इसको हम कितना भी, इस पेज को हम छोटा भी अगर कर लें सेटिंग से चल के फॉन्ट साइज, तब भी आपको मोबाइल फ़ोन से भरने में प्रॉब्लम होगी। देखिए हमने डेस्कटॉप साइट कर दिया, फिर भी प्रॉब्लम हो रही। अभी मान लीजिए हम चलिए यहाँ के फॉन्ट साइज जो है सेटिंग में चल के अगर हम उसे भी मिनिमम कर दें, ठीक है, एक बार हम कर ही देते हैं। यहाँ देखिए टेक्स्ट की स्केलिंग है ना, इसको हम कितना भी छोटा, चलिए हम इसको मान लीजिए पचास परसेंट अगर कर देते हैं, फोर्स इनेबल जूम, इन सब चीज़ों को भी हम टिक कर दें। इसके बाद भी अगर आप आएंगे ना इस वेबसाइट पे, तो आप यहाँ पे देखिए इसको रिफ़्रेश करते हैं, तब भी आपको वो ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो इसके लिए क्या करना था, हम आपको दिखा देते हैं ब्राउज़र का लिंक। ब्राउज़र का लिंक देखें उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे टेस्ट बुक के बारे में। टेस्ट बुक एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें आप एक पास के थ्रू सभी तरह की गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर सकते हैं। इस पे अगर आप एक टेस्ट बुक पास ले लेते हैं तो एक टेस्ट बुक पास आपको ईयरली मिलता है एंड एक आपका लाइफ टाइम का पास होता है, जो कि आपको पर डे के एक रुपये से भी कम खर्च में मिल जाएगा। एंड अगर आप हमारा कोड टेक आई यूज़ करते हैं तो आपको उस पर एडिशनल दस परसेंट का ऑफ भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको 600 से ज़्यादा एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए ऑनलाइन कोर्सेस और टेस्ट सीरीज मिल जाती हैं। अड़तालीस हज़ार से भी ज़्यादा आपको यहाँ पे मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, जो कि 450 प्लस एग्जाम के क्वेश्चन से तैयार किए गए हैं। 15 लाख से भी ज़्यादा यहाँ पे active test book pass users हैं। चौदह हज़ार प्लस आपको प्रीवियस ईयर के पेपर्स मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे अभी तक इतने सारे टेस्ट भी अटैम्प्ट हो चुके हैं। 12 प्लस लैंग्वेजेज में आप यहाँ पे टेस्ट दे सकते हैं। तो एक पास सभी एग्जाम में आपके काम आएगा, यही इनका टैगलाइन है, one pass to ace all exams. एक पास आप ले लेते हैं एंड सभी एग्जामिनेशंस की तैयारी आप टेस्ट बुक से कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने टेस्ट बुक से बात करके एक आपके लिए ऑफर भी अभी चला दिया है। ईयरली टेस्ट बुक पास अगर आप लेते हैं, जो कि तीन सौ निन्यानवे या दो सौ निन्यानवे का था, वो अभी आपको सिर्फ और सिर्फ दो सौ सत्तर रुपये में मिल जाएगा। एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ, आप देख सकते हैं आपको दो सौ सत्तर रुपये में मिल रहा है। टेक आई कोड यूज़ करना बिल्कुल मत भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है। ये बाईस नवंबर तक एक्टिव रहेगा ऑफर, बीस से बाईस नवंबर तक, जिसका नाम दिया गया बचत की लहर।
एंड यहाँ पे अगर आप इंस्टॉल करते हैं टेस्ट बुक एंड यूज करते हैं इस पास के साथ, तो क्या होता है, जब भी आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं, मैक्सिमम एग्जाम्स जो आईटीआई बेस पे होते हैं उसमें सभी का syllabus approx seventy to eighty percent same होता है non tech as well as tech का। तो उस चीज़ की अगर तैयारी आप टेस्ट बुक से करेंगे तो आप सभी एग्जामिनेशंस की तैयारी भी होगी आपकी। साथ ही साथ जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो आपको पता चलेगा क्वेश्चन सॉल्व करने की आपकी स्पीड कितनी है, आपकी उसमें रैंक कितनी आ रही है, एंड उन सब चीज़ों से क्या होगा, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा एंड आपका जो सिलेक्शन रेट है किसी भी एग्जाम में सेलेक्ट होने का वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे गिफ्ट भी मिलेगा पॉकेट एफएम, रैपिडो एंड फार्मेजी की तरफ से, अगर आप टेस्ट बुक पास अभी इंस्टॉल करके एंड टेक आई कोड यूज़ करके यूज़ करते हैं अपने पास तब तो ज़रूर इंस्टॉल कीजिएगा टेस्ट बुक। कमेंट सेक्शन में भी हमने लिंक दे दिया है, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। बात कर रहे थे उस ब्राउज़र की जिससे कि आप फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ आप सर्च करिएगा कंप्यूटर ब्राउज़र करके एक, ठीक है। तो यहाँ पे एक ब्राउज़र आपको मिलेगा, देखिए इसका नाम है डेस्कटॉप फुल स्क्रीन ब्राउज़र। आप चाहें तो ये भी डाल सकते हैं, डेस्कटॉप फुल स्क्रीन ब्राउज़र। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप देखिए कुछ इस तरह का ये दिखेगा आपको, ठीक है। इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे इसे आप ओपन करेंगे, यहाँ आपको सिंपली कुछ क्लिक मत करिए, कहीं भी बाहर एक क्लिक कर लीजिएगा जस्ट आप। एंड इसमें आप क्या करेंगे, सेम चीज़ आपको यहाँ पे सर्च करनी है, ठीक है। R R C W C R जो भी लिंक है आप चाहें तो डायरेक्ट कॉपी कर लें और चाहें तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। देखिए जैसे आप होम पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरह से ओपन होगा। यहाँ आप जब रजिस्टर पे क्लिक करेंगे, देखिए आपको नेक्स्ट ऑप्शन दिख रहा है ना, बिल्कुल दिखेगा। तो ये बहुत ही आसान है, आप सिंपली इस ब्राउज़र को इंस्टॉल करिए। तीन से चार सौ के बी का ये ब्राउज़र है सिर्फ, ठीक है। आसानी से इंस्टॉल कर लेंगे आप। यहाँ पे आप सिर्फ एक काम कर लीजिए, नेक्स्ट करिए, इसके बाद अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन एंड पासवर्ड जब आपको मिल जाए उसके बाद क्या करना है आपको हम बताते हैं। जब आपके पास आपका रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड हो जाएगा तो वहाँ पे फ़ोटो वगैरह अपलोड करने में आपको प्रॉब्लम होगी क्योंकि छोटा ब्राउज़र है। फिर से आप अपने गूगल क्रोम में आ जाइए और इनके होम पेज पे जो R R C W C R का है, इस लिंक को भी हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है दे देते हैं यहाँ से, ठीक है। ये लिंक भी हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे जिससे आप आसानी से अभी फॉर्म यहाँ पे फिलअप कर पाएंगे। अब आपको क्या करना है, आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है जो पासवर्ड आपको एसएमएस भी आ जाएगा मोबाइल पे, उसके थ्रू क्या करना है आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप आसानी से फ़ोटो अपलोड करिए, सिग्नेचर अपलोड करिए, सभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करिए, फीस पेमेंट करिए एंड एप्लीकेशन का प्रिंट आउट करके रख लीजिए, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अगला क्वेश्चन आपका आ रहा था, सर क्या सभी डिवीज़न से अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें Kota, Bhopal, Jabalpur, central workshop, wagon repair workshop, इन सभी जगहों से वैकेंसी है, तो क्या सभी जगह से अप्लाई कर सकते हैं? तो नहीं, सिर्फ और सिर्फ आप एक डिवीज़न से अप्लाई कर सकते हैं।
तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि जिस डिवीज़न में आप देख लीजिए वैकेंसी ज़्यादा जो आपके लिए सूटेबल हो उसी को सेलेक्ट करके आप वहीं पे अप्लाई करिएगा। अगला क्वेश्चन आपका आ रहा था, क्या सर स्टेट गवर्नमेंट का जो कास्ट कास्ट सर्टिफिकेट है या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है उसे अपलोड कर सकते हैं या नहीं? तो नहीं, उसको आप मत करिएगा। जो सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट होता है उसे यहाँ पे अपलोड करना है। अगर आपके पास नहीं है तो उसको बनवा लीजिए। जो नोटिफिकेशन है उसमें लास्ट में वो दिया भी हुआ है, आप चाहें तो उसका प्रिंट आउट करके उसी के बेसिस पे आप जाके वहाँ पे कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो है उनसे बनवा लीजिए, उसी को आप अपलोड करिएगा इसमें। अगला एक क्वेश्चन आपका आ रहा था, सर यहाँ पे जो कट ऑफ है वो कितनी जाएगी? तो कट ऑफ के बारे में एक सेपरेट वीडियो हम बना देंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपका और था कि फ़ोटो एंड सिग्नेचर कैसे रिसाइज करना है। कई बार आपको प्रॉब्लम होती है, फ़ोटो और सिग्नेचर को कैसे रिसाइज करना है उस पर हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है। आप सिंपल एक एप्लीकेशन की सहायता से अपने मोबाइल फ़ोन में कोई दो एम बी तक की भी फ़ोटो हो ना तो उसे आप पचास के बी तक में भी बिना क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ किए कर सकते हैं रिसाइज। सिग्नेचर को भी, फ़ोटो को भी, सभी इस तरह के डॉक्यूमेंट्स आप वहाँ पे रिसाइज कर सकते हैं। उसका एक वीडियो हमने बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक है, आप वहाँ से जाके चेकआउट करके वहाँ से ज़रूर अपना फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। अब लॉगिन करने के बाद आपको बाकी प्रॉब्लम कोई नहीं आएगी। फॉर्म भरने में बहुत ही सिंपल प्रोसेस रखा गया RRC WCR की तरफ से। एंड ये एक ऐसा जोन है रेलवे का जहाँ की चाहे अप्रेंटिसशिप हो चाहे जो उनकी जो ट्रांसपेरेंसी अभी तक हमको सबसे अच्छी लगी है। अभी आप फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरने के बाद जो है आपका प्रॉपर कट ऑफ जारी होगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ जितनी भी मेरिट लिस्ट है वो जारी होंगी, ज्वाइनिंग होगी, सब कुछ बहुत सिस्टमेटिक तरीके से एंड वेबसाइट पे प्रॉपर अपडेट करते हुए किया जाता है। तो आप लोग ज़रूर फिल कीजिएगा फॉर्म। वीडियो में हमने सारी डिटेल बता रखी है। अगर वैकेंसी डिटेल देखनी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड इसके अलावा आप देखेंगे लेटेस्ट वीडियो में अप्रेंटिसशिप और जॉब की बहुत सारे बेहतरीन मौके आपके लिए आए हैं, इसीलिए हमने टेक्स्ट बुक के बारे में भी आपको बताया, तो उसको आप इंस्टॉल करके तैयारी ज़रूर कीजिएगा। 26 नवंबर से सेल के फॉर्म भरे जाएंगे, इसकी तैयारी आप टेक्स्ट बुक से कर पाएंगे। बीएसएफ में जो वैकेंसी आई थी इसका तो चलिए एग्जाम होने वाला है तो उसका आप नहीं कर सकते अभी कुछ। इसके अलावा आप देखेंगे सीआईएसएफ में वैकेंसी आई है ट्रेड्समैन एंड कांस्टेबल की, उसकी भी तैयारी आप कर सकते हैं। 750 से ज़्यादा पोस्ट पे इसमें वैकेंसी आई है, 21 नवंबर से इनके भी फॉर्म भरे जाएंगे। तो इन सब में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि अप्रेंटिसशिप के साथ साथ परमानेंट जॉब की वैकेंसीज आपको ज़रूर देखनी चाहिए। अगर उसमें आपका हो जाता है तो अप्रेंटिसशिप करना फिर बहुत इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता है। एक और सवाल आपका लास्ट में था, क्या सर यहाँ से अप्रेंटिसशिप करने के बाद रेलवे ग्रुप डी में 20% कोटा मिलेगा? तो बिल्कुल आपको रेलवे ग्रुप डी में तीन बड़े बेनिफिट्स मिलेंगे। सबसे पहला जो है आपको रेलवे ग्रुप डी में 20% का कोटा मिलेगा। दूसरा, आप जो अप्रेंटिसशिप का नंबर पाएंगे उसके 1/3 का आपको सीबीटी एग्जाम में वेटेज मिलेगा। एंड तीसरा, जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है रेलवे ग्रुप डी में एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद, इसमें आपको पूरी तरह से छूट मिलेगी। तो ये तीन बड़े बेनिफिट आपको यहाँ से अप्रेंटिसशिप करने पे मिलेंगे। आप किसी भी डिवीजन से करते हैं तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा वो चीज़। अड़तीस ट्रेड यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, आपका भी ट्रेड इसमें ज़रूर होगा, तो आप लोग फॉर्म आसानी से भर लीजिएगा। अभी भी कोई सवाल या कुछ क्वेरी आपकी रह जाती है तो आप ज़रूर लिखिएगा एंड टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा हमारे साथ, वहाँ पे भी आपके साथ हम सभी तरह की अपडेट शेयर करते रहते हैं। Thank you very much, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपना खूब ख्याल रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा।